हलो और वेलकम फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में बाउचर टाइप का महत्तु क्या होता है वाट इस दे इंपोर्टेंस आफ बाउचर टाइप यह हम समझेंगे काफी कन्फियोजन है इस बात को लेकर के कि बाउचर टाइप हम क्यों बनाएं जबकि हम simply entry कर सकते हैं टैली में तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसी को और आज जानते हैं कि बाउचर टाइप का क्या महत्त होता है तो company हम change कर रहा है यहाँ पर यहाँ पर company मैं दूसरी ले लेता हूँ ठीक है अब यहाँ पर हम आ चुके हैं यहाँ पर हमने बाउचर टाइप बनाया नहीं है कैसे पता कि बाउचर टाइप नहीं बनाया है यहाँ अकाउंट इंपो क्लिक कीजिए एंटर कीजिए और यहा पर आजाईए अल्टर यह सारे बाउचर टाइप पहले से बने हुए है हमने कोई इसमें बाउचर टाइप नहीं बनाया हुआ ठीक है अब हमको बाउचर टाइप बनाने के बारे में समझना है ठीक है तो अभी हम purchase के लिए बाउचर टाइप design कर सकते हैं sell के लिए ही कर रह अगर एंड आफ लिस्ट कर दीजे आप और यहां पर बाउचर टाइब सेलेक कर लिए ने यहां कर लिए हमने अब यहां पर अब्रिवेशन आगया सेल्स ऑटोमेटिक रहने देता हूँ यहां पर ठीक है एंटर पेस करता हूँ एंटर पेस करते हुए आपको आ अब यहां पर देखिए यहां पर कहरा है प्रिंटिंग अगर आप यह चाहते हैं कि प्रिंट होने के साथ ही जैसे ही आपका डॉकुमेंट सेव होता है उसी के साथ ही वो प्रिंट होने लगे तो उसके लिए आप इसको यस कर सकते हैं अदर्वाइज नो कर सकते हैं मैं इसको yes कर देता हूँ, ठीक है, अब यहाँ पर default title printing आ रहा है तो title क्या print करना चाहते है आप sales voucher में ठीक है मालीच अगर हिंदी में title print करना चाहते है तो यहाँ हिंदी में दे दीजे, ठीक है, अगर انگलीज में देना चाहते है तो आप English में दे सकते हैं मैं यहाँ पे Hindi में देता हूँ Computer Computer Center यहाँ से यह हमने दे दिया Bank का अगर डीटियल देना चाहते हो तो दे सकते हो फिलाल मुझे जरूरत नहीं महसूस हो रही अब इसको हम यहाँ से सेप कर लेंगे अब आते हैं हम Sales Boucher में ठेक है तो Sales Boucher के लिए V पहले प्रेस कर लेता हूँ फिर यहाँ से F8 प्रेस करूँगा तो यह आगा हम Sales Boucher में अब यहाँ पे Credit Sell और Sales दो चीजे दिख रही है हमें यहाँ पर आजे ही अब Credit Sell पे यहाँ अब यहाँ पर क्या करना है आपको यहाँ पर देना है Reference Number तो यह दे दिया हमने Reference Number Enterprise किया अब यहाँ पर आ रहा है Creditor Particle Laser Data Particle Laser लेजर हमने बनाया नहीं है अल्ड के साथ C प्रेस करता हूँ Data Particle Laser बना लेता हूँ यहाँ पर लिखता हूँ रितेश और यहाँ पर आ जाएगा Under Group कौन से Group में यह जाएगा तो Sundry Data Group में जाएगा तो Sundry Data कर लिए Maintenance Bill by Bill इसको Yes रख सकते हैं आप और यह Price Level हमने बनाया है तो इसको Yes कर लेता हूँ Maintenance Bill by Bill भी यहसी रहेगा Enterprise करता हूँ Enterprise करता हूँ और इसको Accept करा लेता हूँ यह हमने करा लिया Accept Enterprise कीजिए फिर Interface कीजिए और चाहे तो यहाँ address डाल सकते है Enterprise करके इसको Accept करा लिजिए Sales Account का लेजर यहाँ आ जाएगा आ गया चलिए बात कर लेते हैं Keyboard की तो Keyboard यहाँ पर ले लिया हमने और इसकी 70 quantity हम ले लेते हैं ठीक है Negative Stock चलिए Avoid कीजिए कोई दिकत नहीं है यहाँ पर आ करके और अब यहाँ से इसको New Reference कर देते हैं और यहाँ से इसको Accept करा लिए आप यहाँ देखिए Print होने के साथ ही यह बोला है कि मतलब Save करने के साथ यह बोला है इसको Print करने के लिए आप Y प्रेस कर दीजिए यह Save होने लगेगा इसको Save करिए यहाँ पर इसको एक Name देता हूँ मैं इसको Save कर लिए Title के नाम से इसको Save कर रहा हूँ अब यहाँ पर चलते हैं और यह देखे Title के नाम से यह हमारा Save हो चुका है डॉकमेंट आ चुका है और यहाँ पर देख सकते हैं The Sign in Computer Center उपर प्रेंट होकर आ रहा है आप Hindi में प्रेंट कर सकते हैं चाहे तो English में भी प्रेंट कर सकते हैं इसी तरह से आप Purchase में भी कर सकते हैं लेकिन Purchase में थोड़ा तरीका अलग है मैंने Purchase के लिए भी एक वीडियो Create किया है आप चाहे तो उसे भी देख सकते हैं अगर वीडियो पसंद आती हो तो आप इसे Share कर सकते हैं Thank you for watching this video